नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सनीवत्स और आप देख रहे हैं Crystal Cars आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे Wagner K-Series के लिए एक Proper Wooden Armrest Armrest की पूरी डिटेल और गाड़ी में लगने के बाद इसका क्या लुक आएगा आएए आपको इस वीडियो में दिखाते हैं ये है Wagner K-Series के लिए Proper Wooden Armrest Wagner 2010 मोडल से लेकर 2019 मोडल तक जो K-Series गाड़ी है उसके अंदर ये बिल्कुल प्रोपर फिट आएगा आराम से सिरफ आपको उठा के इसको रखना है गाड़ी के सेंटर कंसोल के उपर ये बिल्कुल फिट हो जाता है Wooden Armrest हर गाड़ी हर मोडल के हिसाब से अलग अलग आते हैं इनकी Proper Detail वीडियो हर गाड़ी के हिसाब से आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी Proper होने की वज़े से इसके अंदर हर गाड़ी का मोडल के साइज अलग होता है Length और Width का भी डिफरेंस आता है गाड़ी के कंसोल के हिसाब से कोई थोड़ा सा जादा ब्रोड होता है चोड़ा होता है तो कोई हलका चोटा होता है जैसे Alto चोटा होगा तो Wagnaar थोड़ा सा साइज में बड़ा होगा आईए आपको गाड़ी में लगने के बाद इसका लुक दिखाते हैं कि गाड़ी के लुक में क्या डिफरेंस आता है लगने के बाद यह है Wagnaar K-Series आर्म रेश्ट लगने के बाद गाड़ी के लुक में क्या डिफरेंस आता है यह अभी आप अपने सामने देख सकते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल के उपर बिल्कुल फिट हो जाता है हैंड ब्रेक वगरा यूज करने में कोई प्रॉलम नहीं होती है क्योंकि गाड़ी का नाप लेकर उसके मोडल के हिसाब से भी बनाया जाता है और अंदर स्टोरेज के लिए देखे काफी स्पेस होता है आप अपना चोटा मोटा सामान इसके अंदर मोवाईल वगरा रख सकते हो वैगनर के सिरीज के इंटिरियर के हिसाब से इसमें ब्लैक कलर ही चलता है लेकिन इसमें ब्लैक और बेज आपको दोनों कलर के उप्शन मिल सकते हैं जिस लेदराइट कपड़े यानि रैक जिन से आपके सीट कोर बनते हैं सेम उसी से बनता है तो गाड़ी के इंट्रियर में बिलकुल मिक्स हो जाता है अगर आपके ड्राइविंग थोड़ी ज़्यादा होती है तो काफी आराम दैक भी रहता है